हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करते हैं इतिहास के तेईस सौ प्रश्नों की श्रृंखला का ये भाग पच्चीस है और आज हम मौर्य काल से संबंधित जो बाकी के क्वेश्चन है उनको देखेंगे। इससे पहले की जो वीडियो है उसमें आपका मौर्य काल से संबंधित कुछ क्वेश्चन हो चुके हैं और बाकी के जो क्वेश्चन है वो आज हम करेंगे और मैं कोशिश करूँगी कि ये आपका मौर्य काल है वो मैं कल कंप्लीट कर दूँ। और इससे पहले की जितनी वीडियोज़ हैं उसमें मैंने आपका पाषाण काल, सैंधव सभ्यता और वैदिक काल और धार्मिक आंदोलन से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं मैंने सारे क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए हैं। तो इसकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है history twenty three hundred question series करके। आप वहाँ से जाके बाकी जितने भी क्वेश्चन हैं आप देख सकते हो। क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्योंकि प्रश्नों का जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा है और इसका लाभ आपको निश्चित रूप से आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है इसमें, पहला क्वेश्चन है सूची एक की मिलान सूची दो दो से कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। ए ऑप्शन आपका अशोक स्तंभ, बी ऑप्शन आपका सांड वाली मूर्ति, सी ऑप्शन आपका लोमर्सी गुफा और डी ऑप्शन आपका छिद्रयुक्त छिद्रयुक्त तरकूप। तो ये आपका ए का जो आपका होगा वो है आपका लौरिया नंदनगढ़, यानी कि ए का सी, ए का तीन। सांड वाली मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये आपके प्राप्त हुई है रामपुरवा से, यानी कि दो का चार। और लोमर्षि गुफा ये आपका बराबर की पहाड़ी और छिद्रयुक्त तरकूप ये आपका रोपड़ से। तो इसमें आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सही आंसर क्या हो रहा है यहाँ पे? सी, तीन चार एक दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है सारनाथ से प्राप्त अशोक के स्तंभ पर कौन सा पशु उत्कीर्णित नहीं है? ए ऑप्शन आपका कुकुदान यानी कि कोबड़ वाला वृक्ष, और बी ऑप्शन है हिरण, सी ऑप्शन है हाथी और डी ऑप्शन है आपका अश्व। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो है बी। इसके बारे में मैं बता दूं तो सारनाथ में आपका ये जो चार जानवरों का वर्णन है, ये चार जानवर कौन कौन से हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक के किस शिलालेख में उसके कलिंग विजय का उल्लेख मिल, मिलता है? ए ऑप्शन है नौवें, बी ऑप्शन है ग्यारहवें, सी ऑप्शन तेरहवें और डी ऑप्शन बारहवें। तो इसमें जो उसका सही आंसर होगा वो है सी, उसके कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है तेरहवें शिलालेख में। और इसके बारे में मैंने आपको बताया था ना कि जो उसके पड़ोसी जो देश जो विदे जो दे, विदेशी जो पड़ोसी जो देश थे उनके बारे में भी वर्णन जो मिलता है वो आपका तेरहवें शिलालेख में मिलता है, ठीक है।
इसमें जो आपका ये तेरहवां शिलालेख है, इसमें अशोक कहता है कि उसने 600 योजना एक धम्म, उसकी मतलब उसने 600 योजना एक धम्म विजय की है, जिसमें पाँच यवन राजा एवं दक्षिण की ओर चोल, पांड्य, सत्यपुत्र, केरल पुत्र और ताम्रपर्णी प्रमुख है। तो ये कहाँ पे वर्णन है? तो ये आपका तेरहवें शिलालेख में वर्णन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध का विवरण हमें प्राप्त होता है। ए ऑप्शन आपका शिलालेख तेरहवें से, बी ऑप्शन है लघु शिलालेख एक से, सी ऑप्शन आपका रुम्मिनदेई स्तंभ लेख से और डी ऑप्शन आपका वेन सांग से। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो है ए, शिलालेख तेरहवें से। इसके बारे में मैं बता दूं तो अच्छा, मान लो अगर ये क्वेश्चन पूछता है कि जब कलिंग का युद्ध हुआ था तो उसकी राजधानी क्या थी, तो कलिंग का जब युद्ध होता है तो उसकी राजधानी जो थी तोशली थी। क्या थी? तोशली। तोशली या इसको परथालिश भी कहते हैं, परथालिश, परथालिस, परथालिश कहते हैं, तोसली या परथालिस इसको कह दिए। कलिंग की राजधानी थी। और ये जो युद्ध होता है वो उसके अशोक के राज्याभिषेक के आठवें वर्ष, राज्य अशोक के राज्याभिषेक के आठवें वर्ष और राज्य प्राप्ति के तेरहवें वर्ष होता है, यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। और ये राज्य प्राप्ति के तेरहवें वर्ष और राज्याभिषेक के आठवें वर्ष होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इसका आंसर क्या था आपका? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने कलिंग राज्य पर कब आक्रमण किया? ए ऑप्शन आपका 260 ईसा पूर्व, बी ऑप्शन आपका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, सी ऑप्शन आपका 270 ईसा पूर्व और डी ऑप्शन आपका 280 ईसा पूर्व। तो ये मैंने आपको भी बता ही दिया, इसका सही आंसर क्या है? बी, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक ने कलिंग को कब विजित किया था? तो ए ऑप्शन आपका राज्य प्राप्ति के चौथे वर्ष, बी ऑप्शन आपका राज्य प्राप्ति के आठवें वर्ष, सी ऑप्शन आपका राज्य प्राप्ति के सॉरी राज्याभिषेक के दूसरे वर्ष और डी ऑप्शन है राज्याभिषेक के आठवें वर्ष। तो इसके बारे में मैंने आपको भी बताया ना, इसका क्या था? राज्य प्राप्ति, राज्याभिषेक के, राज्याभिषेक के आठवें वर्ष, इसका डी आंसर सही होगा। राज्याभिषेक के आठवें वर्ष और राज्य प्राप्ति के कौन से वर्ष? तो तेरहवें वर्ष था। राज्य प्राप्ति के तेरहवें तेरहवें वर्ष था और राज्याभिषेक के आठवें वर्ष था, यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस शिलालेख से युद्ध और हिंसा के कारण जनित, अशोक के किस शिलालेख से युद्ध और हिंसा के कारण जनित उसके अंतर्मन की व्यथा प्रकट होती है? ए ऑप्शन आपका धौली और जौगढ़, बी ऑप्शन है सहबाजगढ़ी और सोपाना सोपारा, सी ऑप्शन है मास्की और भाब्रू और डी ऑप्शन है मानसेहरा और गिरनार। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है धौली और जौगढ़।
इसके बारे में मैं बता दूँ तो ये जो धौली, इसको तोशली भी कहते हैं और जौगढ़ जो था उसको समापा भी कहते हैं। तो ये जो धौली और जौगढ़ का जो अभिलेख था वो पृथक इस आ, मतलब इन दो अभिलेखों को पृथक कलिंग प्रज्ञापन भी कहते हैं, यानी कि पृथक शिलालेख भी कहते हैं। पिछली वीडियो मैंने इसके बारे में आपको बताया था। और इसमें ग्यारह, बारह और तेरहवां शिलालेख नहीं मिलता। कौन कौन सा शिलालेख नहीं मिलता है पृथक शिलालेख में? ग्यारह, बारह और तेरहवां। ये कौन कौन से हैं? तो आपके धौली जौगढ़ जो है ये पृथक शिलालेख है और इसमें ग्यारहवां, बारहवां और तेरहवां लेख नहीं मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में राज राजकीय मुद्रा को क्या कहा जाता था? ए ऑप्शन आपका निष्क, बी ऑप्शन है पड़, सी ऑप्शन है कर्षार्पण और डी ऑप्शन है शतमान। तो इसमें जो सही आंसर होगा वह है आपका बी। ये पड़ क्या था? तो ये जो पड़ होता था ये मौर्य काल का प्रधान सिक्का था और ये धरड़ चांदी का सिक्का था। किसका सिक्का था? धरड़ चांदी का, धरड़ चांदी का सिक्का था ये पड़। और इस पर जिन पशुओं का अंकन था या फिर जिन जानवरों का जो मतलब इस पे जिसकी आकृतियों का अंकन हुआ था उसके बारे में मैं बता दूं तो इस पे सांप, ये नोट कर लीजिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सांप, मयूर, अर्धचंद्र, अर्धचंद्र और वेदिका से घिरे हुए वृक्ष की आकृतियों का अंकन है। वेदिका से घिरे हुए वृक्ष की आकृतियों का अंकन है वेदिका। ये मैं थोड़ा सा ही लिख रही हूँ, बाकी जो बोल रही हूँ एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप नोट कर लीजिएगा। तो किसका किसका अंकन है? सांप, मयूर, अर्धचंद्र और वेदिका से घिरे हुए वृक्ष की आकृतियों का अंकन है। और ये जो सिक्के थे इनको आहत सिक्के भी कहते हैं। लेकिन इनके बारे में एक चिन्ह, एक बात आप ध्यान रखना कि ये जो सिक्के आकृति युक्त तो है लेकिन लेख युक्त नहीं है। तो अगर मान लो क्वेश्चन पूछ देता है कि ये जो आपके पड़ सिक्के हैं क्या ये लेख युक्त हैं, तो ये लेख युक्त नहीं है, ये सिर्फ आकृति युक्त युक्त है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक द्वारा बराबर गुफा का निर्माण कराया गया था। ए ऑप्शन आपका ब्राह्मणों के लिए, बी ऑप्शन आपका बौद्धों के लिए, सी ऑप्शन आपका जैनों के लिए और डी ऑप्शन जो है आपका वो है आजीविकों के लिए। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है डी, आजीविकों के लिए। इसके बारे में मैं थोड़ा बता दूं तो दशरथ और अशोक और दशरथ ने आजीव आजीविकों को कुल सात गुफाएं दान दी थी। कितनी गुफाएं दान दान दी थी? सात गुफाएं दान दी थी। और अशोक का के अभिलेखों में बराबर पहाड़ी, जो अशोक के जो अभिलेख हैं उस उसमें जो बराबर पहाड़ी जो है, ये बराबर की जो पहाड़ी है, जस्ट मिनट, अशोक के अशोक के अभिलेख में ये जो बराबर की पहाड़ी है इसको खलवितक खालवितक पर्वत कहा गया है। क्या कहा गया है? खालवितक, खालवितक पर्वत कहा गया है। किसको कहा गया? बराबर की पहाड़ी को कहा गया। और किसके अभिलेखों में? तो अशोक के अभिलेखों में। और इसके बारे में और बता दूं तो ये शैलकृत वास्तुकला का सबसे प्राचीन उदाहरण है, ये जो बराबर की गुफाएं हैं, ठीक है। और यहाँ पर ना टोटल चार गुफाओं का निर्माण हुआ था। कितनी गुफाओं का निर्माण हुआ था? चार गुफाओं का। कौन कौन सा? सुदामा की गुफा, कर्ण चौपड़ गुफा और लोमस ऋषि गुफा और विश्व विश्व झोपड़ी गुफा। तो जो सुदामा की गुफा थी उसका अशोक ने अपने राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष निर्माण करवाया था। किसका? सुदामा की गुफा का राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष, सुदामा की गुफा का राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष। और कर्ण चौपड़ जो गुफा थी, कर्ण चौपड़, कर्ण चौपड़ जो गुफा थी, इसका जो निर्माण कराया था वो राज्याभिषेक के उन्नीसवें वर्ष करवाया था। कब करवाया था? राज्याभिषेक के उन्नीसवें वर्ष। और विश्व झोपड़ी जो गुफा थी, विश्व झोपड़ी, ये शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ नाम, विश्व झोपड़ी जो गुफा थी इसका भी राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष करवाया था। तो सुदामा गुफा का बारहवें वर्ष, कर्ण चौपड़ का उन्नीसवें वर्ष और विश्व झोपड़ी गुफा का भी बारहवें वर्ष। लेकिन लोमस ऋषि जो गुफा थी उसका निर्माण अशोक ने नहीं करवाया था। लोमस ऋषि का जो गुफा थी उसका निर्माण दशरथ ने करवाया था। लोमस ऋषि गुफा का निर्माण किसने करवाया था? दशरथ ने, ठीक है। और इसमें अशोक के अभिलेख उत्कीर्ण नहीं है, ये बात ध्यान रखना लोमस ऋषि गुफा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बराबर समूह के किस गुफा पर अशोक का अभिलेख उत्कीर्ण नहीं है? ए ऑप्शन आपका कर्ण चौपड़ गुफा, बी ऑप्शन आपका सुदामा गुफा, सी ऑप्शन आपका लोमस ऋषि गुफा और डी ऑप्शन आपका विश्व झोपड़ी गुफा। तो मैंने अभी इसके बारे में आपको बता ही दिया किस में नहीं है, तो आपका लोमस ऋषि गुफा में नहीं है। और किसका है ये? तो ये दशरथ का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने नागार्जुनी पहाड़ियों की गुफाओं को आजीविकों को दान में दिया था? ए ऑप्शन है आपका कुणाल, बी ऑप्शन है संप्रति, सी ऑप्शन है दशरथ और डी ऑप्शन है इंद्रपालित। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो है दशरथ, ठीक है। तो इसके बारे में मैं बता दूं तो जो ना दशरथ था उसने नागार्जुन पहाड़ियों को अपने राज्याभिषेक के समय आ, मतलब नागार्जुन पहाड़ियों सॉरी दशरथ दशरथ ने नागार्जुनी पहाड़ियों पर अपने राज्याभिषेक के समय गोपिका गुफा का निर्माण करवाया था। कौन सी गुफा का? गोपिका गुफा का। और कब करवाया था? अपने राज्याभिषेक के समय करवाया था। किसने करवाया था? तो नागार्जुन ने करवाया था, सॉरी दशरथ ने करवाया था। कहाँ पे करवाया था? तो नागार्जुनी पहाड़ियों पर करवाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस स्थान अशोक के किस स्थान के अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? ए ऑप्शन आपका धौली, बी ऑप्शन है कौशाम्बी और सी ऑप्शन आपका मास्की और डी ऑप्शन आपका गुर्जरा। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो है कौशाम्बी। इसके बारे में मैं बता दूं कि ये जो अभिलेख है वो वर्तमान, इसको रानी का भी अभिलेख कहते हैं और ये वर्तमान में प्रयाग में स्थित है, इसलिए इसको वर्तमान में कौशाम्बी प्रयाग अभिलेख भी कहते हैं। कौशाम्बी प्रयाग अभिलेख भी कहते हैं इसको, ठीक है, कौशाम्बी प्रयाग अभिलेख भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रयागराज में स्थित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अभिलेख अशोक की पत्नी के नाम का उल्लेख करता है? ए ऑप्शन आपका प्रयाग अभिलेख, बी ऑप्शन है सांची अभिलेख, सी ऑप्शन है आपका नासिक अभिलेख और डी ऑप्शन है आपका सारनाथ अभिलेख। तो इसमें जो सही आंसर होगा मैंने आपको बता ही दिया, कौशाम्बी लेख या प्रयाग, कौशाम्बी प्रयाग स्तंभ लेख, ये आपका ए ऑप्शन सही होगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सम्राट अशोक की निम्नलिखित रानियों में किसका नाम उसके अभिलेख में उल्लिखित है? ए ऑप्शन है कारुवाकी, बी ऑप्शन है तिष्यरक्षिता, सी ऑप्शन है महादेवी और डी ऑप्शन है कुमार देवी। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है कारुवाकी। कारुवाकी का नाम वर्णित है। इसके बारे में मैं बता दूं कि ये मान लो रानियों, रानी अभिलेख में ये कारुवाकी है और ये अगर ये महादेवी का पूछता है तो ये जो महादेवी थी वो अशोक की पहली पत्नी थी और जो महेंद्र और संघमित्रा जो थे वो इनकी माँ थी, मतलब उनकी ये माँ थी महादेवी जो थी। और ये जो तिष्य रक्षित, तिष्य रक्षिता है ये बौद्ध, ये जो तिष्य रक्षिता ये बौद्ध मतावलंबी नहीं थी, परंतु वह शल्य चिकित्सा में अत्यंत निपुण थी और बोधि वृक्ष को हानि जो पहुंची थी इसी के कारण पहुंचा था। तो अगर मान लो क्वेश्चन पूछ देता है कि बोधि वृक्ष को हानि किसके कारण पहुंचा था, तो वो तिष्य रक्षिता थी, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर क्या था? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के किस अभिलेख में दक्षिण भारत के पांच राज्यों का उल्लेख मिलता है? ए ऑप्शन है शिलालेख दो, बी ऑप्शन है शिलालेख छः, सी ऑप्शन है शिलालेख तेरह और डी ऑप्शन है शिलालेख सात। तो इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में काफ़ी कुछ बताया था और काफ़ी डीप बताया था, उम्मीद करती हूँ कि आपको याद होगा। इसका जो सही आंसर है वो है ए। और कितने जो पांच राज्य, ये पांच राज्यों के बताया था। और अगर ये भी, अगर मान लो ये पूछा होता कि विदेशी जो देश थे उनका वर्णन कहाँ मिलता है, तो जो विदेशी थे वो शिलालेख तेरह में मिलता है और उसमें सबसे ज़्यादा कौन से विदेशी शासक का वर्णन है, तो एंटीओकस द्वितीय का, एंटीओकस द्वितीय का तेरहवें शिलालेख में। और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर क्या हुआ? ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अशोक के निम्नलिखित किस अभिलेख में दक्षिण भारत के पांच राज्यों का उल्लेख मिलता है? ए ऑप्शन है आपका शिलालेख दो, शिला, बी ऑप्शन है शिलालेख छः, ये तो हो गया अभी आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने लुम्बिनी ग्राम के लिए भू राजस्व की दर निश्चित की थी। ए ऑप्शन आपका एक बटा दो, बी ऑप्शन आपका एक एक बटा चार और सी ऑप्शन आपका एक बटा तीन और डी ऑप्शन आपका एक बटा आठ। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो है एक बटा आठ। रुम्मिनदेई स्तंभ लेख में करता है। और इसके बारे में बता दूं तो ये जो आपका रुम्मिनदेई जो लेख है वो इसकी टाइमिंग क्या है तो दो सौ दो सौ उनचास ईसा पूर्व है। क्या है? दो सौ उनचास ईसा पूर्व है। ये एक बटे आठ इसका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बैकग्राउंड में आवाज़ आ रही है, एडजस्ट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवल एक ही शिलालेख है जिसमें अशोक ने करारोपण के बारे में बात की है। इनमें से वह कौन इनमें से कौन सा वह शिलालेख है? ए ऑप्शन आपका भाब्रू, बी ऑप्शन है निगाले सागर स्तंभ शिलालेख, सी ऑप्शन आपका रुम्मिनदेई स्तंभ शिलालेख और डी ऑप्शन आपका बराबर गुफा शिलालेख। तो इसमें जो सही आंसर होगा ये मैंने आपको बताया ही, आपका ये है सी ऑप्शन। सी ऑप्शन सही है, ठीक है। इसमें एकमात्र जो करारोपण की बात, जो अशोक के द्वारा जो करारोपण की बात की गई है वो एक आपका रुम्मिनदेई स्तंभ शिलालेख है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में कितने तीर्थ प्रशासनिक विभागों का उल्लेख मिलता है? ए ऑप्शन आपका सोलह, बी ऑप्शन है पाँच, सी ऑप्शन आपका अट्ठारह और डी ऑप्शन जो है आपका वो है पंद्रह। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है सी, अट्ठारह। इसके बारे में मैं बता दूं तो विभाग जो ये तीर्थ होते थे तो जो विभाग होते थे उनको ही तीर्थ कहा जाता था। किसको? विभागों को तीर्थ कहा जाता था और तीर्थ बोला जाता था। और कौटिल्य ने इनकी संख्या कितनी बताई है? तो इनकी संख्या कौटिल्य ने अट्ठारह बताई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित मौर्यवंशी शासकों में किसने केवल कश्मीर पर शासन किया था? A option Brihadratha, B option है दशरथ, सी ऑप्शन है संप्रति और डी ऑप्शन जो है आपका वह है जालौक। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है डी, जालौक जो है इसने ये मौर्यवंशी शासकों में ये जालौक जो था जो केवल कश्मीर पर शासन किया था। और इसको कश्मीर में नंदीश्वर का अवतार मानते हैं। किसका अवतार मानते हैं? नंदीश्वर का। तो अगर मान लो क्वेश्चन पूछ देता है कि किसको कश्मीर में नंदीश्वर का अवतार मानते हैं तो आपका जालौक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवेदक का कार्य था। ए ऑप्शन आपका राजस्व एकत्र करना, बी ऑप्शन आपका सेना का नेतृत्व करना, सी ऑप्शन है प्रांतों का शासन करना और डी ऑप्शन है घटनाओं की सूचना देना। तो जो इसमें सही आंसर होगा वो है आपका डी, घटनाओं का। ये जो प्रतिवेदक जो होते थे, मतलब प्रतिवेदक मतलब विशेष रिपोर्टर, इनका मुख्य क्या, उनका मुख्य कार्य क्या होता था? तो सम्राट को घटनाओं की सूचना देना होता था। और अशोक ने अपने प्रतियोगितों मतलब इनकी इन, इनका जो वर्ड जानकारी प्राप्त होती है प्रतिवेदकों का, वो कहाँ प्राप्त होती है? तो ये छठे लेख में प्राप्त होता है। छठे लेख में उसमें लिखा गया है कि अशोक अपने प्रतिवेदकों को आदेश देता है। क्या देता है? कहता है कि मैं जहाँ भी रहूँ मुझे प्रजा के विषय में आ, में सर्वत्र मैं जहाँ भी रहूँ मुझे प्रजा के विषय में सूचना दे, सर्वत्र मैं प्रजा का कार्य करता हूँ। ये कथन कहाँ वो बोलता है? तो ये छठे लेख में वर्णित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सम्राट अशोक ने न्याय करने के लिए किस पदाधिकारी की नियुक्ति नियुक्ति की? ए ऑप्शन आपका अमात्यों की, बी ऑप्शन है रज्जुकों की, सी ऑप्शन है आपका धर्म महामात्रों की और डी ऑप्शन जो है वो है पुरो पुरोहितों की। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है आपका बी, रज्जुकों की। अब इनके बारे में मैं थोड़ा बता दूं तो ये जो आपके रज्जुक थे वो पहले केवल भू राजस्व से जुड़े थे। किससे जुड़े थे? भू राजस्व से, ठीक है। लेकिन अशोक के जब अशोक के अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष, उसका जब अभिषेक होता है तो उसके छब्बीसवें वर्ष इनको रज्जुकों को न्यायिक अधिकार भी दे दिया जाता है। कौन सा अधिकार दिया जाता है? न्यायिक अधिकार। पहले केवल भू राजस्व से जुड़े थे, लेकिन छब्बीसवें वर्ष इनको न्यायिक अधिकार भी दे दिया जाता है। और इसका जो उल्लेख प्राप्त होता है वो आपका चौथे स्तंभ लेख से प्राप्त होता है। तो अगर मान लो क्वेश्चन ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है कि इस रज्जुकों का उल्लेख कहाँ प्राप्त होता है, तो चौथे स्तंभ लेख में प्राप्त होता है। और उसके अशोक ने अपने अभिषेक के छब्बीसवें वर्ष इनको न्यायिक अधिकार दिया था, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका बी आंसर सही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा कार्य अशोक द्वारा नियुक्त राज नियुक्त राजक निष्पा निष्पादित करते थे? ए ऑप्शन आपका राजस्व कार्य, बी ऑप्शन आपका न्यायिक कार्य, सी ऑप्शन आपका धार्मिक कार्य और डी ऑप्शन आपका सैन्य कार्य। तो जो इसमें सही आंसर होगा वो है आपका बी, न्यायिक कार्य। ये राजक निष्पादित करते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनपद स्तर पर मौर्य अधिकारियों का सही अवरोही क्रम क्या था? ए ऑप्शन आपका राजुक प्रादेशिक कुल युक्त, सॉरी राजुक प्रादेशिक युक्त, बी ऑप्शन है युक्त रज्जुक प्रादेशिक, सी ऑप्शन आपका प्रादेशिक युक्त रज्जुक और डी ऑप्शन जो है आपका वो है प्रादेशिक रज्जुक युक्त। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो है डी, इनका अवरोही क्रम क्या था? प्रादेशिक, रज्जुक रज्जुक और युक्त। प्रादेशिक कौन थे? जो प्रांतों का, जैसे प्रांतों का जो विभाजन मंडल मंडल यानी कि कमिश्नरीज में हुआ था, उनका जो प्रमुख होता था वो आपका प्रादेशिक होता था और इसे, जिसे, इसको अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र में, इसको अर्थशास्त्र में प्रदेष्टा भी कहा गया है। किसको कहा गया? प्रादेशिक को, ठीक है। और राजुक कौन थे? तो चतुर्थ स्तंभ लेख में जो अशोक रज्जुकों की तुलना अपनी सॉरी चतुर्थ स्तंभ लेख में अशोक रज्जुकों की तुलना धाय माँ से करते हुए योग्य धात्री का है, राजुक, उसके बारे में उनको राजुक कहा गया है, ठीक है। और ये ये जो युक्त है इसका उल्लेख कहाँ प्राप्त होता है? तो अर्थशास्त्र और अशोक के अभिलेखों में इस अधिकारी का उल्लेख प्राप्त होता है और तीसरे लेख में इसकी बात कही गई है जो युक्त है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर क्या था? वो है डी। तो आज इतना ही क्वेश्चन रहने देते हैं और बाकी के जो क्वेश्चन है मैं कल कंप्लीट करवा दूंगी आपका। और इसकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, तो वहाँ से आप जाके पिछले जो भी वीडियो है मैंने जितना कुछ बताया सारा देख लेना, तभी आपको समझ में आएगा। और ये जो सीरीज़ है ये आपके जितने भी संभावित एग्जाम है, जैसे कि Lt grade, TGT, PGT, NET या फिर History से रिलेटेड जितने भी एग्जाम है, सभी एग्जाम के लिए काफ़ी उपयोगी है। और जब आप एग्जाम दोगे तो आपको निश्चित रूप से इसका लाभ देखने को मिलेगा। <clears throat> तो अगर आपको कुछ पूछना होगा या फिर कुछ कन्फ्यूज़न होगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं बता दूंगी। ठीक है फ्रेंड्स, thank you.